नमस्कार शिप्रागरू हम्मेट पूड में आप सभी को स्वागत है आसा करती हो आप लोग अच्छे हो और अच्छे से रहिए आज हम बनाने वाले है पत्तागोवी ओडी पत्तागोवी का ओडी बना के इसका हम भाजी भी बनाएंगे एक दम नाय डी से ए बहुत ही पत्ते का ओड़ी खाय हो और ये अजय टेस्ट लगेगा लिकिन थोड़ी आलाग है जैसे पत्ता गोवी पत्ता पद्तेस्ट रहता है थोड़ा अलाग अलाग टेस्ट है लकिन बहुत ही आच्छा बनेगा और इसका हम भाजी बनाएंगे लास्त त act हमारा वीडियो देखि यह लर्षून है अरी मिर्ची है हरा धनिया है इसका एक हम दर्दरा पेस्ट बना लेंगे विक्सर जार में डाल के यह हमने दर्दरा करके पीछ लिया है यह देखिए यह हम पत्ता गबी के अंदर डाल देते हैं हमने अरी धनिया हरा मीर्ची और लशून यह हमने दर्दरा पीछ लिया है और हमने एक अनियों को चौप करके ले लिया है यह हम डाल देते हैं आओ हमकों डाल है गॉर्म यसरी चमज नीघ्स्पट करना दरशाकिए धी हुआ से हामपी ट्सके कालर चेली जरू कि शुचब को बाहली छीजाए लेक्ट डाला किवे लिए नमक भी हम डाल देते है तो आनले बसम्दमेंश से जितन लगेंगे ऑडता योब ही दोगे जाएसोब होएगा नहीं तो यह हम कर लेते हैं जैसे हम नमक डालते हैं पत्ता को भी भी डालने के बाद क्या होता है पत्ता को भी पानी छोड़ता है तो वह हिसाब से हमें बेशन डालना पड़ेगा तो हम थोड़ी थोड़ी बेशन डालके इसको आठे जैसे मल लेते हैं तो देखिए यह हमने डो बना लिया सब चीज मिख्ट करके देखिए इसका एसा ही इसका कॉंसेस्पेंसी आइसा होएगा यह देखिए इसी तरह और हमने एक थाली लिया है यह थाली में हमने तेल रखा है और तेल हम ब्रास कर देते हैं पुरी तरह अच्छे से और ब्रास करके तेल इसके अंदर हम जो डो बनाया है पत्तागोवी का बेशन डाल के यह हम इसके अंदर रखेंगे अच्छे से पिर उसके बाद हम पहाब में पकाएंगे यह हमने कड़ाई रखा है अब देख सकते हो पड़ाई के उपर हमने एक वाटी रखा है पिर उसके हम झाल ही से पर उपर हम ठालाए रखेंगे तो पहले हम थाली में डाल लेते है उसके अगर्म पानी करते हैं उसके उपर हम थाली रखते हैं फिर उसके उपर झाल जाज़ा लगा देते हैं पास मिनित के लिए हम फॉड़्स छोड है हर जी त दरत शीर के दिकшее है So taking the dirt तो पास कीनीट हुगा है सब्सक्राइब मनें देखे इसको थन्ड़ी कुई देखके ढ़िखे सकते हैं जाए धंड़े हैं आप में पीशेश कर कि काटाधे स्कुयार साइच में स्कुयार में काट लिए है रिज पर स्थामे सेखेट रॉप्राई करते हैं उसके बाद सब्सकी बनाएंगे तो हमने एक पैन बिठा दिया है और उसमें एक चमस्थेल डाल दिया है तो हम जैलो फ्राय कर रहे है बहुत ही आचा लगता है यह पीसेश एक्टम नहीं है आप फिर एक पर प्राई कीजिए ज़रूर बहुती अच्छा बनता है देखिए एक बाजो लाल हो गया है एएसा पलर देते है हम इसी तरो लाल करते हैं फ्राई करके लेना है तो यह को आपको लागे गा एक पणिर का सब्जी क्या है मालूम ही नहीं पड़ेगा यो प्ताकभी का सब्जी है का पनीर का तो बहुत चाई देखे एक बजो हमने लाल चार णूं कर प्राइकर करें ले लिया है चैने निगें निकाल के लिते हैं sing आप प्राय अ इसी तरह हम त्वह करें अब बाजी अब लेया है थो डाना कब न gefह ऐया है कड़ाई में टेल नहीं चलीव कर देफाएन सब्णारा आखाने मरी गहरं होगाै अब दगर्वाइन धालते है। दो तेज पत्ता लिया है थोड़ी ची टुकड़े आमने दारचनी लिया है और दो छोटा इलाइची दो लवम छुटकी बर जीरा यह हम डाल देते हैं यह डाल के थोड़ी डाल करके लेला है तो अब हम यह लाल मिच्पी एक डाल देते हैं देखिए जीरा लाल हो गया है अब हम यह ओनियून पेस्ट करके लिया है यह थोड़ी ची गोल्ड़न कलामियों ब्रॉना है तो अनियून हमारा गोल्ड़न प्राउन हो गया है अब हम डाल देते हैं यह लशुन आद्रग का पेस्ट यह डाल के लिए गोल्ड़न प्राउन करके भूलना है मसाला को हुर्लन प्राउं माना बड़न ग्राउन भूलिया है अब हम डाल देते हैं इक टोमेटो हम ने बड़ी सवंहित के लिया है है कि हमगो यह ऩामि這些 गल्लाना है कुछी मसाला का पानी हिन जाल देते हैं जले में तुखी मसाला भी आट करना है इसमें तो ये गिर करके हम एट करते जा रहे हैं तो ये हमने गर्व मसाला 1 टब श्पून डाल दिये हैं अब हम टाल दिये हैं ये रेट चिली पाउडर 1 टब श्पून ये हम टाल दिये हैं और काश्मेरी रेट चिली पाउडर ये भी हम टाल दिये हैं 1 टब श्पून और चुट्की बर हल्बी ये दाल दिये हैं जर्या पाउडर यह भी हम 1 टेबल स्पून डाल दिये हैं, और कीड़ा पाउडर हमें चुटकी भाइ डाल दिये हैं तो यह डाल के मसाला को अच्छी करो लाल करना है तो मेटो जल्दी पाके, इसलिए हम थोड़ी सी स्वादुन साथ नमभी डाल दिये हैं को मित पाखका को के अच्छा एक हमें 10 जाल ठादेती तो हम 25 और 11 जा देखें स्था वी Wirim II Daugamilikра के वाद भी आ देखते हैं मसला कितना कहता है बें माशाला सधरा पाख दिया है एक आद देंगे ए अ één कि स्टेछ में हम ठेंगे एक आलू Il barbecue को आमने बैल करके थोड़ी सी लाल करके फ्राइब करें यह हम डाल देते हैं यह आलू एकदम अप्शनल है आपको चाहिए तो आपको डाल सकते हो नहीं तो स्कीप भी कर सकते हो लेकिन डालू में तो इसका जो रखता है वह बहुत ही गाड़ा बन जाएगा थोड़ी सी आलू टालो के तो सब्जी के अंदर तेस्ट भी अच्छा लगता है यह बहुत ही अच्छा बनता है जैसा आप पनीवता सब्जी खा रहे हो ऐसा ही लगेगा तो देखिए मसाला के साथ में हमने आलू भून लिया है अब डालते हैं आप फानी यह मसाला का परिपहले हम डा पानी यह कि डाला रहे है तो रशता आपके हिसाब से रखे को आपको जैसर चाहिए हो इसाब से रखे में एक्डम ज्यादा रस्ता भी नहीं अच्छा लगता है थोड़ी थोड़ी वार्धा पो अच्छघम लागे लाजिए और यह मम ने हधोग के लागेना है सब्सक् hm में फ्राइ करते हैं पथ्द गोवी का औरी के अबीनी तो प्रेल थाकन लगा के लूपनित छोड़ दे ते हैं देखिये सबजी गववा ला गया है अब हम एक एक कर के औरी डाल देते हैं कि यह डाल के दो तीन में धापन लगा के पकाना है जादा नहीं फोड़े से टाइम एकड़म गैस को दिमा करके पकाना है और यह बहुती बढ़िया बंते हैं आप घर पर एक बार जूरू ट्राइ कियेगा यह बहुती अच्छा लगता है तो इसके अंदर रस्ता भी चला ज जाले दीजिए और उपर से हम यह हारा धनिया भी डाल देते हैं और धाकन लागा के दो मिनीट हम छोड़ देते हैं इसा फिर आप से मिलते हैं प्लेटिंग करके यह हमारी पत्ता गोवी का ओड़ी और उसका सब्जी हमने बनाया है एक दम तयार हो गया है यह देखिए बह अवरकर एकबर ट्राइ किजेगा जोरूड ए राईस रोटी किसी के साथ यह खा सकते हो पराटे के साथ भी खा सकते हो तो हमारा वीडियो आच्छा लगा तो लाइक कीजिए सेर किजिए सब्स्क्राइब कीजिए साइड में जो बेल बोटन है वो भी प्लेस कर दिजिए ज झाल